मित्रों नमस्कार, स्वागत है आपका चैनल Kamal Nandlal पर। मैं हूं आपका दोस्त Kamal Nandlal. आज हम एक बहुत ही खास विषय पर बातचीत करने जा रहे हैं शरद पूर्णिमा स्पेशल सीरीज के अंतर्गत। और आज हम आपको बताएंगे शरद पूर्णिमा पर मेष से लेकर मीन राशि वाले क्या करें और क्या ना करें। क्या करें सफलता पाने के लिए, सुख पाने के लिए, समृद्धि पाने के लिए, और क्या ना करें दुर्भाग्य से बचने के लिए, दुर्घटनाओं से बचने के लिए, दारिद्रता से बचने के लिए। तो आज आपको ये बहुत खास और स्पेशल एपिसोड बता रहे हैं कि शरद पूर्णिमा, शरद पूर्णिमा पर मेष से लेकर मीन राशि वाले क्या करें और क्या ना करें। देखिए, सनातन धर्म में पूर्णिमा तिथि को बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण कहा गया है। धार्मिक मान्यता के अनुसार पूर्णिमा तिथि के दिन दान पुण्य और पूजा पाठ करने का अति विशिष्ट महत्व माना गया है और जीवन में सुख समृद्धि की इससे प्राप्ति भी होती है। वैदिक पंचांग के अनुसार आश्विन मास के पूर्णिमा को शरद पूर्णिमा मानते हैं और इसे शरद पूर्णिमा को शरद ऋतु की शुरुआत भी माना जाता है। <coughs> मीठी मीठी गुलाबी जो ठंड होती है इस पूर्णिमा से शुरू हो जाती है और इस पूर्णिमा को काजोगरी पूर्णिमा, काजोगरी क्यों कहते हैं आपको, कौन जाग रहा है, को जागरी, को जागरी पूर्णिमा और रास पूर्णिमा भी कहते हैं और इसे अनेक नामों से जाना भी जाता है। धार्मिक ग्रंथ में वर्णन मिलता है कि इस दिन से महालक्ष्मी एक महीने के लिए पृथ्वी पर, मृत्युलोक पर प्रवास करती है। इंद्र के सफेद हाथी ऐरावत पर बैठकर और उल्लू की सवारी करके लोगों के घरों में जाती है और लोगों के कष्ट एक महीने तक हरती है। ये एक महीना जो है वो अति विशिष्ट, इस महीने के एंड से ही, कार्तिक पूर्णिमा के पूरी होने के बाद ही कार्तिक महीना शुरू हो जाता है। तो ये वो दिन है, मतलब लगभग लगभग तीस दिनों का वो समय है। ये कहलाती है वन दीपावली, ये प्रकृति की दीपावली है। और इसके बाद हमारी दीपावली आएगी जिसे हम मनुष्यों की दीपावली कहते हैं, कार्तिक अमावस्या पर, और उसके बाद कार्तिक पूर्णिमा पर देव दीपावली आएगी। तो इन तीन दीपावलियों में षोडशी सोलह कलाओं से परिपूर्ण महालक्ष्मी का वास पृथ्वी पर होता है। अब देखिए, शरद पूर्णिमा साल का एकमात्र ऐसा दिन है जब चंद्रमा सोलह कलाओं से परिपूर्ण रहता है। इन सोलह कलाओं का जो संबंध है वो महादेवी षोडशी, जिन्हें हम श्रीदेवी कहते हैं, उन्हें ही महालक्ष्मी कहा गया है। उनके सोलह श्रृंगारों से है, उनके सोलह कलाओं से है। मान्यता के अनुसार शरद पूर्णिमा के कुछ खास उपाय करके धन सुख समृद्धि पाई जा सकती है और कुछ चीज़ों से परहेज करके समस्या और परेशानियों से बचा जा सकता है।
आइए जानते हैं शरद पूर्णिमा पर मेष से लेकर मीन राशि वाले क्या करें और क्या ना करें। शुरुआत करेंगे पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। मेष राशि वालों क्या करें आप? संपत्ति में वृद्धि और घरेलू सुख समृद्धि के लिए किसी सुहागन ब्राह्मणी को साबूदाने की खीर दान करें। आप जानते हैं मेष राशि वाले क्या ना करें। तो देखिए, कार्यक्षेत्र की परेशानियों से बचने के लिए शरद पूर्णिमा के दिन काले रंग के कपड़े ना पहने। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। वृष राशि वालों क्या करें आप? सामाजिक प्रतिष्ठा में वृद्धि के लिए शरद पूर्णिमा के दिन दही शहद के मिश्रण से महालक्ष्मी का अभिषेक करें। वृष राशि वालों क्या ना करें आप? दुर्भाग्य से बचने के लिए शरद पूर्णिमा के दिन शुद्ध घी का दान और प्रयोग ना करें। तीसरी राशि मिथुन की बात करेंगे। मिथुन राशि वालों क्या करें आप? बड़े आर्थिक लाभ के लिए शरद पूर्णिमा के दिन गरीब कन्याओं में चावल का दान करें। मिथुन राशि वालों क्या ना करें आप? दाम्पत्य मतभेदों से मुक्ति पाने के लिए शरद पूर्णिमा के दिन हल्दी का दान और उपयोग ना करें। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। कर्क राशि वालों क्या करें आप? भाग्योदय के लिए शरद पूर्णिमा के दिन महालक्ष्मी पर गुड़ वाले मीठे चावल चढ़ाकर उसे दान करें गरीबों में। कर्क राशि वालों क्या ना करें आप? देखिए, व्यापार में लाभ के लिए शरद पूर्णिमा के दिन इत्र का दान और प्रयोग ना करें। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। सिंह राशि वालों क्या करें आप? आर्थिक नुकसान से बचने के लिए शरद पूर्णिमा के दिन महालक्ष्मी पर बारह हार श्रृंगार के फूल चढ़ाएं। सिंह राशि वालों क्या ना करें आप? सामाजिक बदनामी से मुक्ति के लिए शरद पूर्णिमा के दिन गुड़ का दान और प्रयोग ना करें। छठी राशि कन्या यानी वर्गो की बात करेंगे। कन्या राशि वालों क्या करें आप? नौकरी में प्रमोशन के लिए शरद पूर्णिमा के दिन महालक्ष्मी पर चंदन का इत्र चढ़ाकर नित्य उसे कलहाई पर लगाएं। सातवीं राशि तुला, क्या ना करें आप? ग्रह क्लेश से मुक्ति पाने के लिए शरद पूर्णिमा के दिन शहद का दान और प्रयोग ना करें। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। वृश्चिक राशि वालों क्या करें आप? मानसिक विकारों से मुक्ति पाने के लिए पंचामृत में अपनी छाया देखकर महालक्ष्मी के मंदिर में दान करें। वृश्चिक राशि वालों क्या ना करें आप? शत्रु बाधा से बचने के लिए शरद पूर्णिमा के दिन सिंदूर का दान और प्रयोग ना करें। नवी राशि धनु यानी सेजिटेरियस की बात करेंगे। धनु राशि वालों क्या करें आप? दुर्घटनाओं से सुरक्षा के लिए शरद पूर्णिमा के दिन महालक्ष्मी पर आठ पीली कौड़ियां चढ़ाएं और इसे संभाल कर अपने पास रख लें। धनु राशि वालों क्या ना करें आप? आर्थिक संकट से छुटकारा पाने के लिए शरद पूर्णिमा के दिन तिल के तेल का दान और प्रयोग ना करें। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। मकर राशि वालों क्या करें आप? कारोबारी परेशानियों से मुक्ति पाने के लिए शरद पूर्णिमा के दिन महालक्ष्मी पर कमल गट्टे चढ़ाकर जल प्रवाह करें। मकर राशि वालों क्या ना करें आप?
मानसिक अशांति से छुटकारा पाने के लिए शरद पूर्णिमा के दिन चांदी का दान और प्रयोग ना करें। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। कुंभ राशि वालों क्या करें आप? रोग विकारों से छुटकारा पाने के लिए शरद पूर्णिमा के दिन महालक्ष्मी पर खीर पूड़ी का भोग लगाकर गरीबों में दान कर दें। कुंभ राशि वालों क्या ना करें आप? वाद विवाद से मुक्ति पाने के लिए शरद पूर्णिमा के दिन स्टील के बर्तनों का दान और प्रयोग ना करें। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। मीन राशि वालों क्या करें आप? शिक्षा के क्षेत्र में सफलता पाने के लिए शरद पूर्णिमा के दिन महालक्ष्मी पर पांच गोमती चक्र चढ़ाकर अपने पास संभाल कर रख लें। मीन राशि वालों क्या ना करें आप? देखिए, संतान के कष्टों को दूर करने के लिए शरद पूर्णिमा के दिन चंदन का दान और प्रयोग ना करें। तो दोस्तों, आज हमने बात करी शरद पूर्णिमा स्पेशल सीरीज में कि मेष से लेकर मीन राशि वाले शरद पूर्णिमा के दिन क्या करें और क्या ना करें। सफलता पाने के लिए, समृद्धि के लिए, सुखों के लिए क्या करें, दुर्भाग्य, दुर्घटनाओं और दारिद्रता से बचने के लिए क्या ना करें। ऐसे ही एपिसोड्स को लेकर कल आपसे फिर मुलाकात होगी। आज के लिए बस इतना ही। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।